हेलो दोस्तों, Aanchal Terracegarden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करते हैं खूबसूरत हिबिस्कस फ्लावर से। और आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ अडेनियम की रिपोर्टिंग। कटिंग से मैंने तैयार किए हैं उन प्लांट्स की आज मैं रिपोर्टिंग करूँगी और कुछ सीड से भी तैयार हुए हैं, उन्हें भी ग्रो बैग में शिफ्ट करूँगी। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। और यहाँ पर आप देख रहे हैं वो रेन लिली है। अचानक से आज तीन फ्लावर मुझे दिखे इसमें और बारिश नहीं हो रही है फिर भी इसमें फ्लावर खिल रहे हैं। यहाँ पर पेंटास देख रहे हैं तो कुछ फ्लावर्स भी आपको दिखा देती हूँ मेरे गार्डन में खिले हुए। और वैसे भी सारे गार्डन का व्यू तो मैं आप लोग से शेयर करते ही रहती हूँ। तो चलिए फिर शुरू करते हैं अपने टॉपिक में। और ये वडेलिया देखिए, ये भी कटिंग से ही रेडी हुआ है और एक फ्लावर इसमें खिला हुआ है। और ये सारे जो प्लांट आप देख रहे हैं अडेनियम के, वो कटिंग से तैयार हुए हैं और सभी में रूट्स बन गए हैं। और ये देख रहे हैं फ्लावर वाला, वो सीड से ग्रो हुआ है। तो सीड से भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं और कटिंग से भी तैयार कर सकते हैं। देखिए सीड से जिसे मैंने तैयार किया था उसे मैं डिस्पोजल ग्लास में लगा दी थी और वो अब धूप में रखे रखे ख़राब हो रहे हैं जो डिस्पोजल है वो। तो इनको ग्रो बैग में शिफ्ट करना है और एक कटिंग को मैं पॉट में शिफ्ट करूँगी और इसके लिए वेल ड्रेन मिट्टी बनानी है जिसमें आप सेंड की मात्रा ज़्यादा रखें, जैसे आप साठ परसेंट सेंड रख लें और बीस परसेंट कंपोस्ट और बीस परसेंट मिट्टी। तो इस तरह से आप मिट्टी तैयार कर सकते हैं। अच्छी भुरभुरी मिट्टी तैयार करें। और ये तो मेरे पुराने गमले की मिट्टी है, इसमें मैं वर्मी कंपोस्ट ऐड कर रही हूँ और काफ़ी सैंडी सॉइल है, रेत की मात्रा ज़्यादा है इसमें। तो इसी में मैं अपने कटिंग को लगाऊंगी। तो देखिए इसमें रूट्स बने हैं कि नहीं बने हैं वो भी मैं आपको दिखाती हूँ निकाल कर। तो सैंडी सॉइल में बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है हमारा जो अडेनियम का कटिंग है वो। और जब भी प्रून करें, जैसे कि हम अक्सर फरवरी और मार्च के महीने में ही अपने अडेनियम के प्लांट को प्रून करते हैं, तो उस समय आप कटिंग लगा लें। मैंने मार्च में इसकी कटिंग लगाई थी, लगभग एक महीना हो गया है और एक महीने में देखिए ये इसके रूट से इस तरह से डेवलप हुए हैं। देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये कुछ कटिंग्स ख़राब भी हुई है। ज़्यादा पानी यदि आप दे देते हैं तो फिर कटिंग हमारी गल जाती है अडेनियम की। तो पानी का ही ध्यान रखना होता है। और अडेनियम एक ऐसा प्लांट है जो बारह महीने फ्लावरिंग करता है। जहाँ बहुत ज़्यादा ठंड होती है उस उस एरिया में ही विंटर सीज़न में ये रेस्ट पीरियड में रहता है, नहीं तो फिर ये बारह महीने फूल देने वाला प्लांट होता है। और सबसे अच्छी फ्लावरिंग इसमें अभी समर में चल रही है फ्रेंड्स, और बहुत सारी क्वालिटी वैरायटी में इसके फ्लावर आपको देखने को मिलते हैं, हाइब्रिड, देसी। तो ये सारे जो देख रहे हैं वो देसी अडेनियम के प्लांट हैं, देसी अडेनियम की ही कटिंग है। तो ये एक पौधा लगकर तैयार हो गया है और ये देखिए ये टूट भी रहा है, देख रहे हैं ये डिस्पोजल धूप में रखे होने के कारण, और इसमें काई भी लग गई है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो वो भी प्लांट के लिए ठीक नहीं रहता। देखिए इस तरह से जो पारदर्शी ग्लास होता है प्लास्टिक का, पारदर्शी वाला जो पॉट होता है, उसमें इस तरह से काई लग ही जाती है। और यहाँ पर देखिए ये सीड से ग्रो हुआ है, तो इसमें इसके रूट्स देखिए कितने अच्छे से बने हुए हैं, छोटे-छोटे रूट्स, काफ़ी घने रूट्स बने हुए हैं। तो ये बहुत इजीली सीड से ग्रो होता है ये प्लांट, और सीड पॉट काफ़ी बनते हैं अडेनियम में। तो ये छोटा सा प्लांट है, तो इसको भी मैं लगा दूंगी ग्रो बैग में, ब्लैक वाला जो ग्रो बैग है नर्सरी वाला, उसी में। और कुछ कटिंग्स को बास्केट में शिफ्ट कर दूंगी, जो ये गोल वाला बास्केट है प्लास्टिक का, उसमें। तो आज यही सारा काम कर रही थी, तो सोचा आप लोग से भी शेयर करूं। और ये देखिए पुराना मिट्टी है, गीला है, थोड़ा सा गीली है मिट्टी, तो इसमें सूखी मिट्टी मैं मिला देती हूँ और थोड़ा सा मिक्स करके फिर मैं लगाती हूँ। ज़्यादा पानी पसंद नहीं होता अडेनियम के प्लांट को, तो पानी का विशेष ध्यान रखना है आपको। और अभी समर के सीज़न में आप जो बड़े प्लांट हैं, बड़े पॉट हैं, उसमें आप डेली पानी दें और फुल सनलाइट में रखें इस प्लांट को। देखिए एक और मैं लगा रही हूँ, आपको दिखाती हूँ मैं। ये पेंसिल केक्टस है, पेंसिल केक्टस की भी कटिंग मैंने लगाई थी बहुत सारी, जिसको रीपॉट करना है मुझे। तो ये देखिए यहाँ पर, तो इसमें भी रूट्स आ गए हैं, देख रहे हैं। देखिए इसमें भी काई लगी हुई है। तो देख, देखते हैं फ्रेंड्स, इसमें देखिए ये, ये रूट्स बन गए हैं और इसको भी मैं ग्रो बैग में ही लगा देती हूँ। तो पेंसिल केक्टस भी बहुत इजीली कटिंग से ग्रो हो जाता है, छोटी सी कटिंग आप लगा लें, अभी भी इसकी कटिंग ग्रो हो जाएगी। तो ये जो सारे प्लांट्स होते हैं, हार्डी प्लांट होते हैं, समर सीजन में जिनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से होती है, उन प्लांट्स की कटिंग आप अभी अप्रैल के महीने में भी लगा सकते हैं। जैसे अडेनियम की कटिंग भी आप अभी लगा सकते हैं फ्रेंड्स। देख रहे हैं कितना बढ़िया सा ये रिपॉट हो गया है। और इसको सैडी प्लेस पे रखूँगी, ग्रीन नेट के नीचे, एकदम से सैडी प्लेस पे नहीं, ग्रीन नेट, नेट के नीचे ही रखूँगी। और फिर उसके बाद फिर फुल सनलाइट और ये छोटा सा जो डिस्पोजल में लगा हुआ था सीडलिंग, उसको मैं यहाँ लगा देती हूँ। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा गड्ढा करके इसको दबा देती हूँ। वैसे बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे बेबी प्लांट हैं, कई सारे पॉट में उगे हुए हैं, सीड मैंने डाल दिए थे तो। और इसको भी मैं लगा दूँगी या फिर इसी में अभी रहने दूँगी, जब ग्रो बैग खाली होगा तो फिर इसको भी शिफ्ट कर दूँगी। तो आज की वीडियो में यही शेयर करना था। खूब सारे कटिंग लगाइए, नए नए प्लांट बनाइए आप भी। और इसका फ्लावर देखिए कितना प्यारा होता है। देसी अडेनियम बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग करता है और हैवी क्वांटिटी में इसमें फ्लावर्स आते हैं। तो आज की वीडियो में यही शेयर करना था। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Happy gardening, bye, thank you.